Assalam o alikum मेरी प्यारी सी YouTube family, welcome back to my channel. आप सबकी गर्मियों की छुट्टियों को मज़ीद मज़ेदार बनाने के लिए मैं ले आई हूँ chicken tikka recipe. आपने क्या करना है कि जी वन के जी चिकन लेना है, चाहे तो बोनलेस ले लें, चाहे आप विद बोन ले लें। और इसमें आप ऐड करेंगे two to three tablespoon of vinegar, half से half cup of water and half tablespoon of salt का। और इसको आप रख देंगे साइड पे फॉर फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स ताकि चिकन के जो मसल्स हैं वो ब्रेक डाउन हो जाएं। और आप इसको टेंडराइज़र टूल के साथ भी टेंडर कर सकते हैं, otherwise no need to do that, vinegar will do this for you. अच्छा जी, तो आप 15 मिनट्स के लिए चिकन साइड पर रख देंगे। इस चिकन को आप चाहें तो शावरमा में यूज़ कर सकते हैं, चाहें तो बारबेक्यू पे लगा सकते हैं, बच्चों के बर्गर्स बना सकते हैं। एक चीज़ का आपने बहुत ख्याल रखना है कि चिकन जो है वो पेट ड्राई हो। अगर चिकन ड्राई नहीं है तो किचन टॉवल के साथ आप ड्राई कर लें। हाफ़ टेबल स्पून आप इसमें लेंगे chicken tikka masala जो कि होम मेडेड है, इसकी भी रेसिपी आपको मिल जाएगी। Two to three tablespoon of of lemon juice का आप लेंगे। Half tablespoon, full half tablespoon आप लेंगे ichar gosht masala का, और हाफ़ टेबल स्पून आप लेंगे lemon powder का, जो ड्राई लेमन से हम बनाते हैं। रेसिपी को टर्न ऑन जो पॉइंट करेगा, जो इंग्रेडिएंट सीक्रेट इंग्रेडिएंट करेगा वो है ये कोकोनट पाउडर, जो कि आपने हाफ़ टेबल स्पून लेना है। ये आपके tikka को बहुत सॉफ्ट और टेंडर बनाएगा। अच्छा, इसके बाद एक चीज़ जो मैं यहाँ रिकॉर्ड करना भूल गई थी वो ये है कि आपने डेढ़ चम्मच जो है, यानी कि वन एंड हाफ टेबल स्पून आपने लेना है ginger garlic paste, जिसके साथ ही आप दो हरी मिर्चें भी ऐड करेंगे और उसका एक पेस्ट बना लेंगे। जब चिकन ड्राई हो जाए तो आप वो ginger garlic और हरी मिर्च का पेस्ट जो है वो चिकन पे लगा के उसको मज़ीद फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख दें। जो पानी चिकन छोड़ेगा उसको भी आप अच्छे से ड्रेन कर लें, क्योंकि अगर आपका चिकन ड्राई नहीं होगा तो ये ingredients चिकन पे प्रॉपरली पेस्ट नहीं होंगे। तो इसमें से आपने कोई भी इंग्रेडिएंट जो है उसको मिस नहीं करना, रेशो यही रहेगी। अगर आप क्वांटिटी बढ़ा रहे हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग डबल या ट्रिपल कर सकते हैं। मज़ीद ये है कि अगर आप स्पाइस लवर हैं तो आप इसमें अटकुटी जो लाल मिर्च होती है वो ज़रूर ऐड कर सकते हैं। वो हाफ़ टेबल स्पून जाएगी एक के जी चिकन में, क्योंकि मेरे बच्चे इतना स्पाइस पसंद नहीं करते हैं और मैं green chilli paste already add कर चुकी हूँ, इसलिए मैंने अटकुटी मिर्च नहीं डाली है, बट आप उसमें हाफ़ टेबल स्पून लाजमी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया lemon juice, lemon powder, ichar gosht masala और उसके अलावा ये है tikka पाउडर जो कि मैंने बताया कि हाफ़ टेबल स्पून जाएगा, और ये है कोकोनट पाउडर, ये आप ऐड करेंगे, ये भी हाफ़ टेबल स्पून है जैसा कि मैंने पहले बताया।
और आप ऐड करेंगे इसमें one fourth table spoon of haldi और हाफ़ टेबल स्पून आप इसमें ऐड करेंगे कुटा हुआ खुश्क धनिया। उसके अलावा हाफ़ टेबल स्पून ही आप इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा और नमक जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, क्योंकि हम लोगों ने जब इसको विनेगर वाटर के साथ डिप किया था तो तब भी नमक ऐड किया था। तो इट इज़ बेटर कि नमक जो है वो आप अपनी रेशो के साथ इसमें चूज़ करें। मैं यहाँ पर आप कह सकते हैं कि हाफ़ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा जो है नमक मैंने ऐड किया है और इसमें टोटल थ्री टेबल स्पून ऑफ़ आपका ऑयल जाएगा। मैंने टू टेबल स्पून ऑफ़ ऑयल पहले ऐड किया था और जब मैंने मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स किया तो मुझे फ़ील हुआ कि ये थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई है तो इसमें मज़ीद थोड़ा सा ऑयल की जो है गुंजाइश है। सो मैंने वो ऑयल जो है इसमें मज़ीद ऐड किया था। आप भी ऐसा कर सकते हैं कि ग्रेजुअली आप ऐड करें और जहाँ पर आपको लगे कि अगर ज़्यादा हो रहा है तो वहाँ पे आप हाथ रोक लें, अगर कम है तो आप उसमें मज़ीद ऐड कर सकते हैं। दोबारा मैं आपको ज़रूर इस चीज़ को मेंशन करूँगी कि इसमें कोई मज़ीद लिक्विड जो इंग्रेडिएंट नहीं जाएगा और आपका बैटर इसी तरीके से ड्राई होना चाहिए, स्टिकी होना चाहिए मसाला प्रॉपरली चिकन के ऊपर। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसको बच्चों के जैसे कि मैंने कहा बर्गर्स में यूज़ कर सकते हैं, उसके अलावा शवारमास बनाने के लिए, मुख्तलिफ़ रैप्स बनाने के लिए, सैंडविचेस में यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे ज़रूर अपना फ़ीडबैक भी शेयर कीजिएगा। दिस इज़ अ कह सकते हैं कि शेफ़ रेसिपी, आप इसको ट्राई करें और देखिएगा आपको बिल्कुल आपके tikka में प्रोफेशनल जो है वो टेस्ट आएगा, उसी तरीके से टेंडर होगा। ओवरनाइट रखेंगे तो बेस्ट रिज़ल्ट जो है वो आपको अचीव होगा। लास्ट इंग्रेडिएंट इसमें आप एक पिंच ऑफ जो है वो ज़रदा रंग की या येलो food कलर जो है वो ऐड करेंगे, जो बिल्कुल ही आपके जो tikka boti है उसको एक प्रोफेशनल से लुक देगा। तो मज़ीद मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ मैं हाज़िर होंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख़याल रखें और हम सबको दुआओं में शामिल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।